जय हिंद। आज हम लोग चर्चा करेंगे एक ऐसे व्यक्ति के बारे में, एक ऐसे शख्सियत के बारे में जिन्होंने अपने जीवन को पूरी तरह से समाज के लिए, देश के लिए समर्पित किया। आज हम बात करेंगे Ratan tata के बारे में। इनका न्यूज़ आप देख रहे होंगे, ये अब दुनिया में नहीं रहे और ये भारत के लिए, हमारे समाज के लिए और ये एक तरह से पूरे विश्व के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। इनका योगदान अगर हम बात करें हर सेक्टर में रहा है, चाहे वो इंडस्ट्री सेक्टर हो, चाहे एजुकेशन सेक्टर हो, चाहे हेल्थ सेक्टर हो, सोसाइटी से रिलेटेड जो भी अदर जो इश्यूज़ हैं, जो हमारे देश में जो समस्याएं हैं, उनको कैसे, उनका सॉल्यूशन कैसे फाउंड आउट करें, कैसे उसे देश को बाहर निकाला जाए, तो हर सेक्टर में इनका योगदान रहा है। तो हम इनके बारे में जैसा न्यूज़ में दिखाया जा रहा है, तमाम खबरें चल रही हैं, हम लोग भी कुछ उस पर थोड़ा सा आज डिस्कस करेंगे कि इनके जीवन से हम लोग क्या सीख सकते हैं। हम लोग इस वीडियो में ही डिस्कस करेंगे कि इनका जो सोशल वेलफेयर जो एक का काम किया, सोशल वेलफेयर का काम, और साथ ही साथ कि किस तरह से हमारे लिए इंस्पिरेशन ये हो सकते हैं। जो लाखों जो युवा आज के समय में हताशा और निराशा का शिकार हैं, जो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो चुके हैं, अपने फेलियर से डिमोटिवेट हो चुके हैं, तो हम लोग इनके जीवन से आज देखेंगे कि ऐसा नहीं है कि जो इनका जीवन रहा है वो बहुत शानदार रहा है। इनका भी जीवन काफ़ी ज़्यादा परेशानी से भरा हुआ था, काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक टर्म्स में अगर बात करें तो नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा इनके भी जीवन में ऐसा नहीं है कि सब चीज़ अच्छा चला था। इनका जीवन जो है अगर आप पढ़ेंगे तो इनके बारे में भी बताया जाता है कि जो इनके माता पिता थे वो डाइवोर्स उनका हो गया था आपस में। तो डाइवोर्स के बाद ये अपने दादी जी के पास रहते थे और इनके पिताजी से काफ़ी ज़्यादा मतलब उतना अच्छा बनता नहीं था, बहुत डिस्प्यूट रहे अलग अलग चीज़ों के ऊपर इनके कैरियर को लेके। फिर ये पढ़ने गए, फिर इनके बारे में अगर पर्सनल लाइफ के बारे में अगर और जानेंगे तो देखेंगे कि ये शादी नहीं किए थे, ये अनमैरिड थे। तो मतलब किसी से प्यार हुआ था, लेकिन फिर बाद में वो मतलब 1962 में जो इंडिया चाइना का वार हुआ उसके कारण वो फिर वो जो लड़की है वो फिर इंडिया नहीं आना चाहती थी, फिर ये वापस इंडिया सेटल हो गए थे। तो इनका जो जीवन है वो काफ़ी चुनौतीपूर्ण रहा है, काफ़ी चुनौतीपूर्ण चुनौतियों से भरा हुआ रहा है। फिर जब वापस जब कंपनी में तो ये अलग अलग टाटा कंपनी में जो मतलब ये नहीं कि आते ही इन्होंने सीईओ का पोस्ट संभाला, ये बहुत ही छोटे मोटे काम अलग अलग सेक्टर जो टाटा का अलग अलग जो सेक्टर है उसमें उन्होंने काम किया एज अ एम्प्लॉय की तरह। और जब ये 1991 में 1991 में जब इन्होंने एज अ मतलब सीईओ जब कमान संभाला, मतलब हेड जब बने, सीईओ बने टाटा इंडस्ट्री का, उस समय आप सोचिए कि 1991 में भारत का जो इकोनॉमिक कंडीशन था वो अच्छा नहीं था, इकोनॉमिक क्राइसिस था, बैलेंस ऑफ पेमेंट वगैरह का क्राइसिस चल रहा था और उसी समय न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आया था।
न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, जो आप लोग लिबरलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के बारे में आपने जो सुना होगा कि पूरी तरह से हमारा जो अर्थव्यवस्था है वो बदल रहा था, काफ़ी ज़्यादा इसमें चेंजेस लाए जा रहे थे। और वैसे समय में जब देश का आर्थिक स्थिति जब अच्छा नहीं था, वैसे समय में इन्होंने टाटा इंडस्ट्री का कमान संभाला था और वहाँ से ये अलग-अलग टाटा के अलग-अलग सेक्टर में इन्होंने काम किया और आज जिस ऊंचाई पे टाटा कंपनी है उसको उस ऊंचाई पे पहुंचाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा। हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि किस तरह से, और यहाँ ये जो व्यक्ति का आप नाम देख रहे हैं शांतनु नायडू, इनका क्या रोल है इसमें। देखिए जैसा कि अलग अलग सेक्टर में काम है, आप किसी भी जाइए, IT sector में जाइए, स्टील सेक्टर में, ऑटोमेटिव ऑटोमोटिव में jaguar landrover का आपने नाम सुना होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर में जाइए, Tata housing consultation engineering, financial services में अलग अलग, एरोस्पेस टूरिज्म में आप जाइए, एयर इंडिया जो कंपनी है, फिर अलग अलग विभिन्न क्षेत्रों में, चाहे वो नमक बनाने का कंपनी हो या टेक्नोलॉजी बनाने का, एक नमक टाटा सॉल्ट से लेकर टाटा टी से लेकर टीसीएस जो कंपनी है, जो ऑटोमेटिव सेक्टर में, हर सेक्टर में इनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा है। अगर हम बात करें तो इन्होंने सबसे पहला जो अपना जो कार बनाया था वो टाटा इंडिका था। अगर हम लोग जो इंस्पिरेशन, जो अभी हम चर्चा किए कि जो इंस्पिरेशन हम लोग ले सकते हैं इनसे, वो स्टोरी एक क्या है कि सबसे पहले इन्होंने इंडिका जो कार है 1998 में लॉन्च किया था। ये सबसे पहला इंडिया का हैचबैक ये कार था आपका, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ। लेकिन क्या हुआ कि कुछ समय में ही इसका सेल डाउन हो गया था। इसके बाद क्या हुआ कि फिर जब सोचे कि जो ऑटो ऑटोमोबाइल का जो सेक्टर है ये अपना कार इंडस्ट्री को बेचना चाह रहे थे, तो अमेरिका का जो फोर्ड कंपनी है उसे बेचना चाह रहे थे। तो जब ये डेट्रॉइट में गए, जो फोर्ड कंपनी का जो मालिक है, जैसा कि यहाँ पे आप इमेज पे देख रहे हैं टाटा Ratan tata है, ये फोर्ड कंपनी का ये मालिक था बिल फोर्ड। इनसे जब मिलने के लिए गए डेट्रॉइट में, तो वहाँ पे जब मीटिंग हुआ तो ये इंसान के अंदर काफ़ी ज़्यादा एटीट्यूड था। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक ह्यूमिलिएशन वाला मीटिंग रहा, मतलब इन्होंने टाटा Ratan tata को बोला कि भाई हम आपके ऊपर एहसान कर रहे हैं कि आपका जो मतलब जो लॉस चल रहा है, जो इंडस्ट्री जो ऑटोमोबाइल का है वो जो डूब रहा है उसे हम बचा लेंगे, कि आपके ऊपर एक एहसान करेंगे कि अगर आपको नॉलेज नहीं था तो आपने इस इंडस्ट्री में कदम ही क्यों रखा, क्यों मैन्युफैक्चर करने लगे व्हीकल्स वगैरह जब आपको नॉलेज नहीं था, आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं था। तो इन्हें बहुत बुरा लगा Ratan tata को। ये वापस फिर मुंबई आते हैं और उसके बाद सोचते हैं कि अब क्या किया जाए। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं कि जो बिल फोर्ड का जो मालिक था उन्होंने क्या, why did you start the passenger car division at all, the Ford officials told their guest. और उन्होंने बोला कि भाई about doing a favour to the Indian company by buying out the latest business, मतलब हम आपके ऊपर एक फेवर करेंगे। लेकिन फिर क्या हुआ कि 2000 अगर हम बात करें, ये 2008 में जब इकोनॉमिक जब क्राइसिस जब आपका आया 2008 में, तो फोर्ड कंपनी काफ़ी ज़्यादा नुकसान में चला गया। और वही फोर्ड कंपनी फिर क्या हुआ कि Ratan tata के पास आता है कि भाई अब मेरे बिजनेस को बचा लीजिए। और Ratan tata फिर से जो फोर्ड का जो ये landrover है आपका, jaguar है आपका, समझ रहे हैं, इसको उन्होंने फिर से टेक ओवर किया, परचेज किया। ये एक डील हुआ और उस डील में फिर जो फोर्ड कंपनी का ये तीनों जो landrover, रेंज रोवर और ये jaguar, ये दोनों कंपनी को उन्होंने परचेज किया। और उसके बाद से अगर देखा जाए तो ये इनका जो सेक्टर ऑटोमोबाइल का जो ग्राफ है और काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगा। तो सोचिए कितना इंस्पिरेशन से भरा हुआ है इनका जीवन। ये एक फेलियर, मतलब कोई इंसान, जैसे आज के युवा में हम लोग का क्या है कि कोई बेइज्जत कर देता है, कोई हमारे बारे में गलत बोलता है, हम लोग तुरंत जवाब देने लगते हैं। यहाँ पे जवाब आपका बोल कर नहीं देना है, जवाब इन्होंने एक्शन में दिया, जवाब इन्होंने अपने पावर एबिलिटी को दिखाया कि क्या टाटा के पास क्या क्षमता था। तो वही टाटा जो आज से 10 साल पहले 1998 में जब फोर्ड कंपनी के मालिक के पास जाता है तो उन्हें बेइज्जत करता है, बोलता है कि भाई तुम्हारे पास नॉलेज नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, क्यों इस बिजनेस में आए। और उसी कंपनी को 2008 में इन्होंने परचेज किया था। तो ये अपने आप में उस कॉन्फिडेंस, उस क्षमता को दिखाता है, वो भी अमेरिकन कंपनी के सामने। इन्होंने फिर इसके बाद अगर देखें तो इनका जो योगदान है ये एजुकेशन सेक्टर में भी रहा है, अलग अलग एजुकेशन सेक्टर में भी काफ़ी ज़्यादा इनका योगदान रहा है। जो Tata trust का नाम आपने सुना होगा, ये टाटा जो भी बहुत ज़्यादा पैसा डोनेट करते हैं, जैसे ये अंबानी, ये लोग परिवार की तरह नहीं है, जो रिलायंस है सब अंबानी परिवार है, ये सब बहुत अपना ये लोग पैसा बना रहा है। लेकिन टाटा जो है इनका एक ट्रस्ट है टाटा, और इस ट्रस्ट से ये बहुत पैसा डोनेट करते हैं, इतना ज़्यादा पैसा डोनेट करते हैं कि आप समझ नहीं सकते हैं। मतलब ओवरऑल कभी भी इनको आप रिचेस्ट पर्सन के लिस्ट में नहीं देखे होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो पैसा है ये चैरिटेबल चैरिटी करते हैं, डोनेट करते हैं। और एजुकेशन सेक्टर में हो चाहे हेल्थ सेक्टर में हो, हर सेक्टर में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा, एजुकेशन सेक्टर में आप देखेंगे स्कॉलरशिप वगैरह प्रोवाइड किया जाता है इनके ट्रस्ट के तरफ से। अगर आप बिजनेस, अगर आप वर्ल्ड के अलग अलग कॉलेज में अगर पढ़ने जाते हैं, फिर इनका स्टार्टअप है, बहुत सारा जो बच्चे लोग जो आ, मतलब जो युवा लोग जो स्टार्टअप करते हैं, नए नए जो कंपनी जो खोलते हैं, उनमें इनका स्टार्टअप है। जैसे आप पेटीएम की बात करें या स्टॉक मार्केट का अप स्टॉक जो है आपका, फिर अन अकेडमी हुआ, फिर बहुत सारा ऐसा कंपनी है जिनमें आ, मतलब इनका काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। और इस तरह से बीमारी के ऊपर भी देखें, न्यूरो साइंस में इनका काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है वहाँ पे ये 750 करोड़ का फंडिंग किए थे कि अल्जाइमर जो डिजीज है इसका कारण कैसे इससे बचा जाए, अर्ली डायग्नोसिस कैसे हो, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्थ सेक्टर में भी इन्होंने काम किया है।
और इस तरह से इनका बहुत सारा अगर बात करें तो अदर यूनिवर्सिटीज़ में भी जो वर्ल्ड वाइड जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे भी इनका काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है। डॉलर देखिए यहाँ पे 28 मिलियन डॉलर इन्होंने स्कॉलरशिप फंड तैयार किया, किसको दिया? कॉर्नेल यूनिवर्सिटी को दिया है। और इस तरह से अलग अलग हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो बिजनेस स्कूल है यहाँ पे भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया, देखिए डॉलर फिफ्टी मिलियन। इस तरह से बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन एजुकेशन सेक्टर में रहा और इंडिया में ही नहीं, आप देख पा रहे हैं बहुत अलग अलग देशों में इस तरह से बहुत उन्होंने काम किया। अब मेन हम लोग चर्चा करेंगे, देखिए यहाँ पे एक और जो न्यूज़ अभी चल रहा है कि इनके मरने के बाद, अब मरे इनके जाने के बाद अब ये कौन टेक ओवर करेगा, टाटा कंपनी का मालिक कौन बनेगा। तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये जो व्यक्ति है शांतनु नायडू इनका नाम है, यही बनेगा। लेकिन तो ऐसा नहीं है, उनके परिवार के और भी लोग हैं। अभी सीईओ जो चंद्रशेखर साहब हैं, तो अलग अलग अपना है वो कंपनी का काम क्या है। इनके बारे में देखिए, चंद्रशेखर ये शांतनु नायडू इनका नाम है, ये दो हज़ार टू थाउजेंड फिफ्टीन, फोर्टीन में ये टाटा, Ratan tata से जुड़े हैं। ये देखिए एक मतलब ये जो डॉग लवर भी रहे हैं Ratan tata जो है, इनका सबसे जो बेहतरीन जो एक फिलांथ्रोपिस्ट रहे हैं। और ये जो स्ट्रीट डॉग जो थे मुंबई के, या मतलब जहाँ पे भी रहते थे, एक डॉग लवर थे और इसके लिए उन्होंने काम किया। तो शांतनु नायडू जो है ये कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के ही एल्यूमिनस रह चुके हैं। और ये Ratan tata के साथ मिलकर जो इनका एक स्टार्टअप था कि किस तरह से जो स्ट्रेट जो डॉग्स हैं, स्ट्रीट डॉग्स, इनको जैसे हम लोग देखते हैं बाइक से, कार के द्वारा बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट रात में खास करके एक्सीडेंट होता है, तो एक्सीडेंट में ये सब मारे जाते हैं। तो ये सब भी बेचारे मासूम जो स्ट्रीट डॉग हैं जिनको कोई देखने वाला नहीं है, तो इनको उस एक्सीडेंट से कैसे बचाया जाए, तो उसके लिए शांतनु नायडू ने कुछ इनिशिएटिव अपना वो शुरुआत किए थे। तो उसी इनिशिएटिव के दौरान Ratan tata से इनका मुलाकात हुआ और किस तरह से जो स्ट्रेट ये जो आपका यहाँ पे देखिए ये दो आपका आ, मतलब शुरुआत किए थे ये जो Ratan tata के साथ मिलके, एक मोटोपॉज कि किस तरह से जो स्ट्रीट जो जो डॉग्स होते हैं इनको कैसे बचाया जाए। तो इसके लिए देखिए इन्होंने क्या किया, आप देख रहे होंगे कि ये जो डॉग है आपका, इसके गला में एक पट्टा देख रहे हैं, ठीक है। इस तरह का एक रात में देखिए आप देखते होंगे, जैसे आप ट्रैफिक पुलिस को भी देखते होंगे रात को जब ड्यूटी वो लोग करते हैं तो एक कोट जैसा एक पहन के रखते हैं, वो रिफ्लेक्ट करता है लाइट को, जिससे पता लग जाता है कि अच्छा कोई व्यक्ति है। तो उसी तरह से डॉग ये जो है, ये सब डॉग कुत्ता को कॉलर एक बैंड बनाया गया कि इनके गर्दन में एक तरह का ये पट्टा ये बांध दिया जाएगा और ये रिफ्लेक्टिव फैब्रिक का बना हुआ रहता है जो लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा रात में। इससे क्या होगा कि एक्सीडेंट वगैरह से इनको बचाया जा सकता है। तो ये मोटो पॉज नाम का ये ये स्टार्ट किया था इन्होंने, तो Ratan tata ने उसमें इन्वेस्टमेंट भी किया। और इस तरह से आप देखेंगे, और एक और जो आपका है यहाँ पे गुड फेलोज, इस सीनियर सिटीजन्स के लिए ये स्टार्टअप, तो इसके तहत ये दोनों जो स्टार्टअप जो किया गया शांतनु नायडू के द्वारा, उसमें Ratan tata जो थे उनका इन्वेस्टमेंट लगा, क्योंकि वो खुद वो चाहते थे कि भाई जो इस तरह के जो डॉग्स का डेथ हो रहा है उससे उसको रोका जाए, वो डॉग लवर थे, और जो सीनियर सिटीजन्स के लिए भी उन्होंने कुछ काम किया। I hope आपको ये बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो।